वन्दे गव मातरम साहिवाल नसल की गाएं सुन्दरता में नंबर वन होती हैं साथी दूद छमता में भी नंबर वन और उसके अंदर सवाव भी इनका ऐसा शान्त सरन रहता है कि हर पशुपालक की चाह रहती है कि वेगर में एक साइवाल नसल की गाये खरीदे उसमें से कुछ पशुपालक ऐसी चा भी रखते हैं कि उन्हें गाये बिना सिंगों की मिले जो पशुपालक पहली बार पशुख खरीद रहे हैं जो देशी गोमाता को खरीदना चाहते हैं उनकी चाह रहती है कि हमें बिना सिंगों की गाये मिले आज ऐसी गाये की मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूटे देशी गोवन्स इस मुईम को पूरा करने के लिए आज एक शान्त सरल सबाओ की साहिवाल नसल की गाये जो सेल के लिए अवेलेबल एवे दिखा रहा हूँ अगर आज आप इस शेल पर नए हैं हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर से कर लें साथी साथ नस्दीक दिये गए बैल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको रेगुलर और सबसे पहले मिलती रहे चलिए सुरू करते हैं आज जो गाये मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके बारे में संपुर्ण जानकारी दूँगा आप सवभाव स्वयम देख पा रहे हैं काफी ठंडे सवभाव में है गाये ये गाये थर्ड लेक्टेशन में है अपने तीसरे ब्यात के अंदर है और अभी भी इसे ब्याने में साथ से आठ दिन ड्यू है इन दिनों में आप स्वयम अनुबव कर सकते हैं कि अडर के अंदर डवलोप्मेंट कितना और हो सकता है ऐसा हमें कमेंट करके भी जानकारी जरू से दीजेगा शांदर कदकाठी की गाये नाभी वेल शेफ्ड जो गलकंबल तक कनेक्टेड है और नाभी गलकंबल से कनेक्टेड तो है इसाथ ही अडर से भी फुली कनेक्टेड है लंबी पूँच है जो नीचे जमीन तक है आप देख पारें चाल डाल गाये आपको चला कर भी दिखा रहा हूं ताकि गाये का सबाव भी आप जाच पाएं और गाये की जो दू छमता है वे आप बोडी स्ट्रक्चर को देखकर भी अनुमाल लगा पाएं गाये का सबाव भी इससे पता चलता है और गाये की सहत यानि कि गाये कहीं से कुछ बिमार तो नहीं है इस बारे में भी आप चलाकर देखने से ही अनुमाल कर सकते हैं आप यहां खुद उपस्तित हो और यहां आकर गाये को भली बाती देख परकर खरीदें तो वे आपके लिए गाये निश्चिति शांदार चोईस होगी इस गाये को मुकेश राव जी जो विलेज कमीनपुरा डिश्टिक्ट शिरी गंगानगर राजस्थान के रहने वाले हैं इसे सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं इनका मुबाइल नमर 9672668135 इन मुबाइल नमर पर संपर करके गाये के बारे में और अधिक जानकारी चाते हैं तो वे जानकारी भी ले सकते हैं और आप इनी नमरों पर संपर करके गाये के बारे में तो जानकारी लेंगे ही साथी ट्रांसपोर्ट की फेसिलिटी और ट्रांसपोर्ट के चार्जेस के बारे में भी जो हर सिट्टी के लिए अलग-अलग होंगे उस बारे में भी जानकारी जरूर से ले लें 16 लीटर दू छमता हमें मुकेश राव जी ने इस गाय की बताई है आपको ये दू छमता कैसी अनुबव होती है ये गाय 16 लीटर दू छमता असिल कर सकती है या नहीं आपका अनुबव क्या कहता है हमें कमेंट करके जानकारी जरूर से दीजिएगा इस गाय की कीमत मुकेश राव जी ने 60,000 रूपीज डिमांड की है प्राइज नेगोशेबल है कीमत में बारगेनिंग चाहते हूँ या ट्रांसपोर्ट फेसिलिटी और चार्जेज के बारे में जानकारी चाहते हूँ तो मैंने स्क्रीन पर नंबर और एड्रेस मेंशन किया है आप यहां संपर करके संपूर्ण जानकाई ले सकते हैं वाटसप पर वीडियो कॉल करके भी गाय को देखा परखा जा सकता है लेकिन उचित यही रहेगा कि आप अपनी नजरों से एक बार आमने सामने गाय को जरूर से देखें वे आपके लिए काफी उचित रहेगा आप यहां पर उपस्तित होकर गाय के खानपान, रहन सेन, इतियादी के बारे में भी जानकारी संपूर्ण रूप से ले सकते हैं जो व्यूवर्स इस गाय को देख रहे हैं हमें कमेंट करके इसकी दूच छमता और कीमत के बारे में जरूर से राय दें ताकि बाएर इस से सायता ले पाए धन्यवाद दोस्तों